मोबाइल फोन पर पोर्न वीडियो देखकर 14 वर्षीय किशोर ने 4 वर्ष की बच्ची के साथ दुष्कर्म कर दिया। यह घटना न्यू कामठी थाना क्षेत्र में हुई। पुलिस ने विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर किशोर को हिरासत में ले लिया है। विधि संघर्ष किशोर नौवीं कक्षा का छात्र है। उसके पिता रेलवे में कार्यरत है। स्कूल बंद होने के कारण परिजनों ने ऑनलाइन क्लास के लिए उसे मोबाइल दिया था।
परिजनों की अनुपस्थिति में वह फोन पर पोर्न वीडियो देखता था। रविवार की दोपहर माता पिता घर पर नहीं थे। किशोर ने अपनी छह वर्षीय बहन से उसकी सहेली को घर पर खेलने के लिए बुलाने को कहा। बहन पीड़ित बालिका को लेकर घर पर आई। उसने अपनी बहन को टीवी पर कार्टून देखने को कहा और बालिका को भीतर के रूम में ले गया। वहां मोबाइल पर पोर्न वीडियो देखकर बच्ची के साथ दुष्कर्म किया। बच्ची रोने लगी तो किशोर घबरा गया। पीड़ित बच्ची रोते हुए अपने घर पहुंची। मां ने कारण पूछा तो किशोर द्वारा मारपीट किए जाने की जानकारी दी। बच्ची से पूछताछ में मां को घटना का पता चला। बच्ची के पिता को जानकारी देकर मां उसे पुलिस स्टेशन ले गई और किशोर के खिलाफ शिकायत दर्ज करवाई। पुलिस ने विविध धाराओं के तहत मामला दर्ज कर किशोर को थाने बुलाया। पूछताछ में पोर्न वीडियो देखने की जानकारी सामने आई है। पुलिस प्रकरण की जांच कर रही है। अधिकतर केसों में अपराधी मासूम बच्चियों को अपना शिकार बनाते हैं। मनोविशेषज्ञ अयूब खान के मुताबिक छोटी बच्चियों को कभी घर में अकेला ना छोड़े, अकेले बाहर खेलने के लिए ना जाने दे, जहां तक संभव हो सके उसे अकेले किसी के घर ना भेजे। बीते दिनों नवरात्र के दौरान एक ग्रामीण इलाके में कन्या भोज के बहाने बुलाकर पाँच साल की बच्ची के साथ रेप का मामला सामने आया था। बच्चों को मोबाइल देते समय सावधानी जरूरी है, क्योंकि 60 प्रतिशत केस इसी के दुरुपयोग से हो रहे हैं।